Hello दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस video में हम सीखने वाले हैं Dubai visa का contact agreement check करना और salary check करना। बहुत इजी है, बहुत आसान है। ये video खास करके उन भाइयों के लिए जो हमारे भाई Dubai जा रहे हैं और Dubai का वीज़ा आपको मिल चुका है और आप देखना चाहते हैं जो आपका Dubai का वीज़ा है उस पर कितना salary लगा है और आपका कितने साल का contact है, तो आप बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से आप अपने passport number से चेक कर सकते हैं। कई बार होता क्या है दोस्तों, जब आप इंडिया में रहते हैं तो एजेंट आपको salary कुछ और बताता है और जब आप Dubai में जाते हैं तो वहाँ salary आपको कुछ और मिलता है। तो इससे बेहतर है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से आप बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से आप अपने passport number से चेक कर सकते हैं। तो चले चलते हैं दोस्तों, हम सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव video आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूं। तो चले चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं।
Hello दोस्तों, अब हम आगे मोबाइल स्क्रीन के तरफ। तो सबसे पहले हमें एक ऐप की ज़रूरत है दोस्तों, जिस ऐप की मदद से आप अपना Dubai वीज़े का salary और agreement check कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों प्ले स्टोर, तो हम सिंपली प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे। उसके बाद सिंपली आप यहाँ देख सकते हैं प्ले स्टोर सर्च बार, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे। और सिंपली एक ऐप है दोस्तों, जिस ऐप का नाम है mohre, M O H R E। आप नीचे देख भी सकते हैं दोस्तों mohre uae apps, तो ये लिख करके आप सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको mohre नाम से बहुत सारे ऐप्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो जो सबसे पहले नंबर पे आप देख सकते हैं दोस्तों mohre, और नीचे लिखे हुआ मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, और यहाँ लोगो भी आप देख सकते हैं बर्ड का। तो ये Dubai का ऑफिशियल ऐप्स है दोस्तों, जिसकी मदद से आप अपना Dubai वीज़े का contact agreement check कर सकते हैं और salary check कर सकते हैं। तो ये मैं पहले से डाउनलोड कर रखा हूँ दोस्तों, क्योंकि video लंबी ना हो, तो ये बहुत आसानी से आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। तो चले चलते हैं, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शो ऑल, यहाँ आप देख सकते हैं शो ऑल, सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एम्प्लॉय, तो सिंपली आप एम्प्लॉय पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा माई contact, यहाँ जैसे आप देख सकते हैं माई contact, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों अप्लाई फॉर सर्विस, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे पहले नंबर पे आप देख सकते हैं दोस्तों passport number और नीचे बॉक्स, तो सिंपली इस बॉक्स पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप अपना passport number लिख लेंगे। passport number लिखने के बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं नेशनैलिटी और यहाँ बॉक्स, तो सिंपली आप उस बॉक्स पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप अपना नेशनैलिटी सेलेक्ट कर लेंगे। आप इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे, पाकिस्तान से हैं तो पाकिस्तान, बांग्लादेश से हैं तो बांग्लादेश। तो जैसे हम इंडिया से हैं तो हम यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे।
तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं इंडिया आ चुका है, तो हम सिंपली इंडिया पे क्लिक कर लेंगे। इंडिया पे क्लिक करते ही आपका नेशनैलिटी सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों बर्थ डेट और नीचे बॉक्स, तो सिंपली इस बॉक्स पे आप क्लिक कर लेंगे। उस बॉक्स पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको कैलेंडर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हैं सन सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद महीना सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद लास्ट में आप तारीख सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यानी डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल रहा है सबमिट, तो सिंपली आप सबमिट पे क्लिक कर लेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे पहले नंबर पे देख सकते हैं दोस्तों कार्ड डिटेल, तो आपका कार्ड डिटेल देखने को मिल जाएगा। आपका कार्ड कब इशू हुआ वो देखने को मिल जाएगा। आपका कार्ड कब एक्सपायर होगा वो देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आप इंडिया में रहेंगे दोस्तों तो आपका कार्ड डिटेल नहीं देखने को मिलेगा, बाकी सारे डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट डिटेल, तो वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपका जॉब क्या है, तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन, तो वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपकी salary क्या है तो वो देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप बहुत इजी, बहुत आसान तरीके से आप अपना Dubai वीज़े का ऑनलाइन salary check कर सकते हैं, contact agreement देख सकते हैं। उम्मीद है कि आपने अपना Dubai वीज़े का salary check करना सीख लिया। किसी तरह का डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.